हेलो दोस्तों, nifty और बैंक Nifty Analysis के इस वीडियो पे हम ये देखने वाले हैं कि as per Elliott wave theory इससे पहले जो हमारा काउंट था कि इधर से मार्केट ये एक वन टू ये थर्ड हो गया और जो कि 1.618 परसेंट के करीब करीब से मार्केट ये फोर्थ के लिए आ रहे हैं, then ये फिफ्थ के लिए जाएगा। तो क्या अभी भी वो काउंट वैलिड है और अगर वो इनवैलिड होगा तो कब कौन सी लेवल से होगा, ये सब कुछ आज हम डिस्कशन करेंगे as per Elliott wave theory. और उसके साथ साथ nifty का फाइव मिनट और वन मिनट का चार्ट पे जाकर कल एक्सपायरी डे पे कौन से लेवल और कौन से पैटर्न बना सकते हैं वो हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सब जो भी मार्किंग है ये सब कुछ है as per Elliott wave theory. जो दोस्तों elliott wave theory का कॉन्सेप्ट से बिल्कुल भी परिचित नहीं है, काइंडली इस प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए हमारा चैनल पे जाकर, इधर आपको एलियट वेव का एक कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज मिलता रहेगा। तो अभी मैं स्टार्ट करता हूँ। इधर nifty का वन आवर का टाइम फ्रेम है। इधर पर डे तो मैं nifty का वन आवर पे मेरा मार्किंग बदलूंगा ऐसा तो नहीं होगा ना, तो इधर जो मेरा मार्किंग था पहले वो सेम ही है, बट एक ही अपडेट मैं इधर देना चाहूँगा कि ये जो है ये बड़ा वाला फिफ्थ के अंदर, यानी कि ये थर्ड फोर्थ के बाद ये फिफ्थ के अंदर का वन है, ये जो है ये ए बी सी करके मुझे लग रहा था जो टू है, then ये थर्ड है, राइट। तो इस थर्ड जो है ये तो कंप्लीट हो गया, उसके बाद ये फोर्थ के अंदर चल रहे हैं। और ये जो फोर्थ वेव है ये नॉर्मली कहाँ तक होते हैं, ये वेव वन का टेरिटरी पे अगर आ भी गया तो इधर आकर क्लोज नहीं हो सकता। तो ये अगर फोर्थ वेव है तो मेरा एक्सपेक्टेशन रहेगा कि ये इस वेव वन का जो टेरिटरी है जो कि लगभग 18,400 के करीब करीब है, यानी कि ये वाला जो वेव वन का हाई है इसके अंदर आकर ये फोर्थ वेव क्लोजिंग नहीं देना चाहिए। इसीलिए मेरा एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट ये वाला जो वेव वन का हाई है इसको थोड़ा रिस्पेक्ट देगा, और अगर इधर से मार्केट इधर आकर क्लोज हो गया, मतलब ये फोर्थ वेव का क्लोजिंग की बात कर रहा हूँ, कोई इंटरडे बेसिस पे क्लोजिंग या ये सब नहीं है, तो मैं भी ये जो काउंट है इसको थोड़ा फिर से देखना पड़ेगा कि इधर कोई फिफ्थ वेव कंप्लीट हो गया कि नहीं। लेकिन अभी के लिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये जो फोर्थ वेव है ये इस वेव वन का टेरिटरी पे आकर क्लोजिंग ना दे दे। एंड इधर 15 मिनट का चार्ट पे अभी हम जाएंगे इस पर्टिकुलर जगह जो राइज हुआ था उसको देखने के लिए, और फिर हम 5 मिनट का चार्ट पर भी देखेंगे। तो अभी हम आ गए nifty का 15 मिनट्स का चार्ट पे। इधर इससे पहले जो हमारा मार्किंग था वो था कि ये वन आवर का टाइम फ्रेम पे ये जो फिफ्थ वेव का हम मार्क कर रहे थे, तो उस फिफ्थ वेव के अंदर जो पांच सब वेव होते हैं, तो ये इधर तक जो मैंने अभी दिखा है वन ए बी सी करके टू जो वन आवर पे दिखा है, ये थर्ड वेव जो है ये मोस्ट प्रॉब्ली इस जगह के करीब करीब कंप्लीट हो गया, यानी कि एक ट्रंकेटेड फिफ्थ बनाने के बाद ही ये थर्ड जो है ये इधर ही कंप्लीट हो गया। एंड then ये जो फोर्थ वेव के लिए मार्केट नीचे आ रहा है, तो ये फोर्थ वेव के लिए मे भी ये जो था ये हमारा ए था, तो ये जो है ये हमारा बी है, जो मैंने पिछले दिन डिस्कस किया था कि ये ए बी सी करके मार्केट ऊपर जा रहा है एंड then सी के लिए मार्केट में भी नीचे आ सकते हैं।
और ये जो अभी दिख रहे हैं कि ये इधर से kind of an ending diagonal जैसा कुछ बना रहे हैं, मतलब ये वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा कुछ बना रहे हैं, या फिर थोड़ा और शायद नीचे आ सकते हैं। इधर एक गलती हम लोग करते हैं वो ये है कि ये जब मार्केट ऐसा एक ही जगह पे ऐसा घूमते हैं तो हम पहले ही इसको एंडिंग डायगोनल घोषित कर देते हैं, जो कि एक गलती होते हैं हमारी तरफ से। तो मे भी इधर ये हो सकता है कि ये वन टू ये आपका थर्ड फोर्थ फिफ्थ करके मार्केट आए, देन ये ऊपर चले जाए, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं। तब जाकर ये एबीसी कंप्लीट होगा एंड देन मार्केट थोड़ा अप साइड जाने का प्रयास कर सकते हैं, जो अपना फिफ्थ के अंदर का ये जो फिफ्थ है पंद्रह मिनट पे इसको कंप्लीट करने के लिए। और इधर जो nifty पे ऑल्टरनेट काउंट दिया था उस हिसाब से आप इसको नॉर्मली वन टू थ्री फोर फाइव का एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, but this is just an alternate count कि इन एनी केस मार्केट जो है इधर से ये अप साइड पे नहीं गया। आई मीन किसी कारण अगर हमारा ये आखिरी का जो एक वेव है जो पंद्रह हज़ार दो सौ से ये चले आ रहा था इधर तक तो सही है, बट किसी कारण ये छोटा टाइम फ्रेम पे आखिरी का एक वेव अगर किसी कारण मैंने मिस कर गया और उसके लिए अगर हमारा काउंटिंग बदलना पड़े तो हम किस तरफ ले सकते हैं, क्या हमारा एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं, वही मैं दिखा रहा हूँ कि ये दूसरी तरफ हम एक तब जाकर पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन अभी भी हमारा मेन एक्सपेक्टेशन थोड़ा अप साइड पे और एक राइज मोस्ट प्रोबेबली बाकी है जो मुझे लग रहे हैं। तो अभी चलिए बैंक nifty पे चलते हैं। तो इधर अभी हम डायरेक्टली चले हैं बैंक nifty का पंद्रह मिनट का चार्ट पे। इधर जो होते हुए मुझे दिख रहा था कि ये जो है ये एक काइंड ऑफ एन ट्रायंगल बना रहे हैं। इधर बी ओ एफ ए से ऊपर है तो मे बी ये एक रनिंग ट्रायंगल होने का पॉसिबिलिटी है। तो इधर से मार्केट थोड़ा ये जो बैंक nifty के अंदर का भी फिफ्थ कंप्लीट करने के लिए जा सकते हैं, या फिर इधर जो मैंने एक दूसरा पॉसिबिलिटी बोला था वो भी अप साइड पर ही है। तो वो ये था कि मे बी ये जो है इधर से एक दो तीन ये चार ये पाँच करके एक kind of an ending diagonal भी बना सकते हैं। तो चाहे वो एक ट्रायंगल बनाए, डायगोनल बनाए, कुछ भी बनाए, तो इधर से भी हमारा यही एक्सपेक्टेशन है कि ये थोड़ा अप साइड पे जाएगा। और इसके लिए ये वाला जो वेव ए का लो है ये हमारा एक स्टॉप लॉस हो सकते हैं डाउन साइड पे। और जैसे कि मैं बोल रहा था nifty तभी गिरेगा जब बैंक nifty गिरेगा, तो मेरा एक्सपेक्टेशन यही है कि बैंक nifty अगर इधर से ये डाउन साइड पे आएगा तो nifty ने भी अपना जो ऑल्टरनेट काउंट है वन टू थ्री फोर फाइव करके डाउन साइड पे वो शायद चालू कर सकते हैं। But in both the cases मेरा एक्सपेक्टेशन थोड़ा अप साइड पे जाने के बाद ये डाउन साइड आएगा, यानी कि एक छोटा टाइम फ्रेम जैसे कि पंद्रह मिनट पाँच मिनट पर भी एक अप जाने के बाद डाउन आएगा, ये मेरा एक एक्सपेक्टेशन है। तो चलिए अभी कल क्या हो सकता है nifty पे वो देखते हैं। तो अभी हम चले आए nifty का पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर एक चीज़ जो मुझे दिख रहा था जिसके कारण ये मैंने शेयर करा, क्योंकि ये कल भी हो सकते हैं, यानी कि इधर से एक हार्मोनिक पैटर्न बनते हुए मुझे दिख रहे हैं। ये हार्मोनिक और एलियट वेव दोनों ही फिबोनाची से काम करते हैं, इसलिए मैं ये डिस्कशन कर रहा हूँ। तो इधर मार्केट ये जो है लगभग 18,480, 485 ये वाला जो लेवल है इसके नीचे अगर मार्केट नहीं आया तो मार्केट इधर से एक बाउंस कर सकते हैं। और ये जब हार्मोनिक से बाउंस करते हैं तो हमेशा हम क्या करते हैं, तो जहाँ से भी ये अपना एक बॉटम बनाएगा, यानी कि 485 अगर नहीं तोड़ा तब की बात बोल रहा हूँ, तो इधर से 38, 50 एंड 61% जो है ये अप साइड पे हो सकते हैं हमारा टारगेट, प्रोवाइडेड that कि ये 18,480 या 485 का जो लेवल है इसको ना तोड़े, जो कि हमारा एलियट वेव पर भी एक kind of an ending diagonal जो पॉसिबिलिटी मैं बोल रहा था कि ये जो है एक kind of an ending diagonal बनाकर जा सकते हैं। तो उस हिसाब से ये अगर कल भी बहुत शार्पली डाउन ना जाकर अगर इधर ही थोड़ा टाइम वेस्ट करे तो मे भी कल ही ये इधर से एक पैटर्न खत्म करके ये अप साइड जा सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं। और इधर से अभी देखे तो ये भी एक kind of an ending diagonal लग रहे हैं, तो इसी सबसे ये इधर से भी जा सकते हैं। तो what I am trying to point out is ये छोटा टाइम फ्रेम पे मैं एक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट जो है इस लो को ना तोड़े तो हार्मोनिक से भी एक बाउंस आ सकते हैं। और अगर इधर से थोड़ा नीचे आ भी गया तब भी इधर से एक एंडिंग डायगोनल जैसे पैटर्न बनाने के बाद मार्केट जो बाउंस करके अपना जो एक फिफ्थ वेव के लिए मे भी जा सकते हैं। और आज हम आखिरी पे ये देखेंगे nifty पे इंटरडे पे जो भी price action हुआ उसको हम वन मिनट का चार्ट पे कैसे ट्रेड कर सकते थे। तो अभी हम चले हैं nifty का वन मिनट का चार्ट पे। तो चलिए इधर देखते हैं कि मार्केट ने आज इंट्राडे पे जो price action बनाया उसको हम कैसे देख सकते थे, कैसे ट्रेड कर सकते थे। ओके, तो इधर मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, जब मार्केट आज शार्पली अप साइड जा रहा था तो मार्केट अप साइड पे कैसे जा सकते हैं या डाउन साइड पर भी ऐसा शार्प वे पे, जिसको हम क्या नाम देते हैं, जिसका हम नाम देते हैं इम्पल्स, और दूसरा इम्पल्स का फेलियर होते हैं ऐसा करके जाते हैं, तो इसको हम नाम देते हैं काइंड ऑफ ए डायगोनल। तो ये इधर से क्या शार्पली ऐसा जा रहे हैं या फिर एक डायगोनल फॉर्म में जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली तो एक डायगोनल है। तो जब ये काइंड ऑफ एन डायगोनल बना रहे हैं तो इसके बाद ये क्या करेगा, इधर से ये जो है ये काइंड ऑफ एन फॉल करने का कोशिश करेगा, दैट्स इट, यही होना चाहिए था। ओके, क्योंकि डायगोनल का मतलब ही इम्पल्स वेव नहीं है, इतना शार्पनेस नहीं है, तो ये ज़्यादा दूर जा नहीं पाएगा, ये कभी भी रिवर्स कर सकते हैं। और अगर फिबोनाची वाइज भी अगर आप देखना चाहेंगे तो ये इधर से ये वाला जो लो है इसको अगर मैं काइंड ऑफ एन ए मानूं, या अगर बी है तो इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, तो ये सी वेव जो है ये लगभग 100% तक होते हैं, तो ये 100% का लेवल को भी टच कर चुके हैं। तो मे बी इधर से ये kind of an A B C यानी कि एक करेक्टिव राइज या फिर डब्ल्यू एक्स वाई जो भी इधर है इंटरनल स्ट्रक्चर, अब वो देखने का जरूरत नहीं, ये 100% तक आ गए, काइंड ऑफ एन डायगोनल बनाने का कोशिश कर रहे हैं, इधर से कुछ इस टाइप का एक्सपेंडिंग डायगोनल एंड then इधर से एक फॉल कर सकते हैं। ओके, तो ये तो हो गया सब कुछ प्राइस वाइज। अब टाइम वाइज भी चलिए देखते हैं कि फिबोनाची जो है इसके माध्यम से हम टाइम वाइज भी कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ये हमारा ए है तो बी है, तो ये सी वेव जो होगा ये सी वेव पे इधर देखिए तीन चीज़ काम कर रहे हैं एक साथ। एक है प्राइस जो 100% का लेवल है, यानी कि ए बराबर सी जो एक दूसरे का सिमेट्री अचीव किया। दूसरी बात है पैटर्न, ये एक एंडिंग डायगोनल है जो मुझे लग रहा है कि सी पे है। एंड तीसरा है टाइम, इधर टाइम भी उसके साथ आ गया। प्राइस एंड पैटर्न काफ़ी है, लेकिन जो लोग ऑप्शन सेलर है या ऑप्शन बायर है उन दोस्तों के लिए ये टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, स्पेशली बायर के लिए, राइट। तो इन सच सिनेरियो जब मार्केट इस जगह से रिवर्स करने का कोशिश कर रहे हैं तो there is a good chance कि मार्केट जो है इधर से फॉल कर सकते हैं। तो इस हिसाब से इधर से एक रिस्क लिया जा सकता था, क्योंकि प्राइस पैटर्न टाइम तीनों का तीनों एक ही साथ इस जगह के करीब करीब है, यानी कि आज दस बजकर पच्चीस मिनट पे और अठारह हज़ार छः सौ छप्पन या पचपन के करीब करीब ये एक्चुअली कॉन्फ्लुएंस बनाया था, प्राइस वाइज भी और टाइम वाइज भी। इसके बाद मार्केट ने इधर से शार्पली फॉल किया, आप देख भी सकते हैं। तो ये चाहे आप पैटर्न को रिकॉग्नाइज कर पाए, प्राइस को रिकॉग्नाइज कर पाए, ये भी टाइम वाइज भी कर पाए, तो इधर से ये वाला जो एक फॉल था इसको आप क्लियरली और बहुत ही आसानी से ले सकते थे। ओके, अब मैटर यह है कि इधर से मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट क्या शार्पली इधर से बहुत ऊपर चला जाएगा, लेकिन 15 मिनट का चार्ट पे देखकर हमको तो वो नहीं लग रहा कि ए बी सी टाइप पे कंप्लीट होगा तभी तो जाएगा। इवन सी इतना बड़ा ना भी हो, ए बी के बाद सी वन टू थ्री फोर फाइव जो अभी कर भी रहा था, जो मैं दिखा भी रहा था, तो इधर से ऐसा कुछ करने के बाद तो एटलीस्ट जाएगा ना। ऐसा तो नहीं कि इधर से थोड़ा फॉल हुआ तो इधर से चला जाएगा, ऐसा नहीं। इधर से एक्चुअली जो हो रहा है वो ये है कि अभी ये वाला फॉल हो चुके हैं, मे भी अभी ये वाला एक राइज हो रहे हैं, देन फिर से फॉल होगा, दैट्स इट, फिर से कुछ एक राइज फॉल ऐसे ही कुछ दिखेगा and then maybe market reverse कर सकते हैं अगर छोटा टाइम फ्रेम की बात करें तो। तो इधर से मार्केट जो है एक क्या बनाने का कोशिश कर रहे हैं। मार्केट जब एक ही जगह पे लगातार ऐसा कुछ बनाने का कोशिश करते हैं तो ये क्या है, नॉर्मली दो टाइप का चीज़ होते हैं, एक होते हैं ए बी सी करके हमारा एक फ्लैट बनाए और दूसरा होते हैं ये काइंड ऑफ है ऐसा ट्रायंगल बनाए। तो इधर जो मुझे दिख रहा है कि ये जो है ये भी एक ट्रायंगल है, बट ये जो है इसका ऐसा कॉन्ट्रैक्टिंग ना बन के इसका बिल्कुल उल्टा बन रहे हैं, मतलब कुछ इस टाइप का एक A B C D E and then it can fall again. तो इधर इधर जो है एक काइंड ऑफ ए ट्रायंगल बना रहे हैं एंड देन ये इधर से एक फॉल करने का कोशिश कर सकते हैं। और ये देखिए ये एग्जैक्टली इस टॉप को तोड़ के आपने जो एक्चुअल टॉप कहाँ बना है जिसके बाद ये शार्प फॉल दिया वो है ये वाला जो जगह जो लगभग दो बजकर पैंतालीस मिनट पे, मतलब ये जो मैंने अभी ए बी सी करके आपको दिखाया तो वही टाइम फ्रेम का जो टाइम वाइज भी एक जोन है, तो उस हिसाब से ये लगभग दो बजकर पैंतालीस मिनट पे टॉप बनाना चाहिए था और ये बनाए हैं एक्चुअल टॉप दो बजकर अड़तालीस मिनट पे और देन मार्केट इधर से फॉल करने का कोशिश किया।
ओके, अब इसको समझने के लिए थोड़ा समय देना पड़ेगा, बट ओवरऑल आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि ये जो है ये काइंड ऑफ एन एक ट्रायंगल ऐसा मैं भी बना सकता था, इसने एक काइंड ऑफ ए ट्रायंगल बना एंड then market इधर से फॉल करने का कोशिश किया, दैट्स इट। और वो भी जो टाइम वाइज में मैंने जोन दिखाया अभी उस हिसाब से ये टाइम वाइज भी एक जोन भी था, इसीलिए इस पर्टिकुलर जगह से मार्केट ने फॉल किया और भी शार्पली, दैट्स इट। तो आज इंटरडे पे I think market was too easy because इधर से ये काइंड ऑफ एन डायगोनल भी बनाया, प्राइस पैटर्न टाइम वाइज भी आपको सिग्नल दिया, इधर भी मोर और लेस सेम किया, एक पैटर्न भी बनाया, टाइम वाइज भी एक वैलिडेशन आया एंड देन इधर से मार्केट ने शार्प फॉल किया, दैट्स इट। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप लोगों को मैं थोड़ा नॉलेज बढ़ा रहा रहा हूँ, तो अगर आप लोगों को हमारे इस वीडियो से थोड़ा मदद मिल रहा है तो काइंडली हमारा वीडियोस को लाइक और कमेंट कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.